Hello students, how are you? Students, हमने हमारे लास्ट वीडियो लेक्चर में आपको कुछ होमवर्क दिया था। I hope आप लोगों ने कर लिया होगा। आपको नंबर नेम्स लिखने थे नाइन सिक्सटी वन से लेकर के हंड्रेड तक, है ना, और एक छोटा सा रिवीजन एक्सरसाइज था। So turn the page number thirty one. याद आया? हमने आपको ये फिफ्टी वन से लेकर के सिक्सटी तक कंप्लीट किया था, है ना, और आपको सिक्सटी वन से लेकर के हंड्रेड तक जो नेक्स्ट पेज पर है उसको आपको कंप्लीट करने के लिए होमवर्क में दिया था। I hope आप लोगों ने इस तरह से इसको कंप्लीट कर लिया होगा। देखिए, जिन्होंने इसको कर लिया है वो इसे चेक कर लीजिए, वीडियो पॉज कीजिएगा और यहाँ पर इसको आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, now turn the page, page number thirty two C. Like this you have completed all this thing. These are the number names eighty-one, eighty-two, eighty-three and so on, and ninety-one, ninety-two, ninety-three up to one hundred. Okay students, I hope आप लोगों ने इसी तरह इसको कंप्लीट किया होगा। And at page number thirty-three I also given uh, a small exercise, number and number names, fill in the blanks. Okay, uh, sixty-two, seventy-five, eighty-one, इस तरह से आपने इसको कंप्लीट किया है। चेक कर लीजिए वीडियो पॉज करके। ओके, आप सभी का करेक्ट होगा, जिनका नहीं है वो इसको देख करके आप करेक्ट कर लीजिए। ठीक है, अब हम हमारे इस नए वीडियो लेक्चर में पढ़ने जा रहे हैं comparing numbers. बच्चों, comparing numbers हमने आपको सिखाया था, जिसमें नंबर्स को छोटे और बड़े जो नंबर्स होते हैं उनको कंपेयर करते हैं, like less than, greater than and equal. Okay, remember नहीं? चलिए देखते हैं क्यों आपने इसको सीखा है पेज नंबर 23 और 24 पर। देखिए 23 और 24 पर हमने आपको ये चीज़ें सिखाई थी, याद आया? इसमें जैसे सेवन लेस नंबर था, एट मोर था, या फोर लेस था, फाइव मोर था, जैसे थ्री थ्री इक्वल थे, है ना। इन नंबर्स के बारे में हमने आपको सिखाया था, है ना। और साथ में आपको एक होमवर्क भी करने को दिया था पेज नंबर 24 पर, ये वाला, जिसमें आपने नंबर्स में लेस देन, ग्रेटर देन और इक्वल टू के साइन लगाए थे, है ना। I hope आपको याद आया होगा, हमने, है ना, इसको रिकॉल कर लिया, छोटा सा एक रिकॉल है। चलिए अब पेज नंबर 33 पर वापस आइए।
यहाँ पढ़ेंगे हम comparing numbers. We have already learned how to compare numbers to find the greatest and smallest numbers. The number which shows more is greater and the number which shows more, uh, which shows less is smaller. जो नंबर बड़ा होता है उसे हम ग्रेटर कहते हैं और जो छोटा है उसे हम स्मॉलर कहते हैं, है ना। तो पेज टर्न करते हैं हम, इसकी एक छोटी सी एक्सरसाइज भी करते हैं। देखिए जो आपको होमवर्क में करनी है, इसमें आपको करना यह है कि choose the smallest and the greatest number and write in the space provided. One is done for you. See, this is a train and having some bogies. Okay, ये एक ट्रेन है, ट्रेन के डब्बे दिए हुए हैं। ये 76, 83, 70, 90 एंड 96। इसमें स्मॉलेस्ट कौन सा है नंबर? स्मॉलेस्ट नंबर 70 है। तो इन्होंने देखिए स्मॉलेस्ट बोगी के करस्पॉन्डिंग 70 लिखा है और ग्रेटेस्ट के 96। ओके, तो आपको ये बाकी बोगियों के लिए भी करना है। एक हम आपके लिए और कर देते हैं, तो बाकी आपको सब कंप्लीट करना है। ओके, अब देखिए ये 71 है, ये 99 है, ये 63 है, ये 51 है, ये 80 है। तो इसमें सबसे छोटा कौन सा नंबर दिख रहा है आपको? 51। तो जो स्मॉलेस्ट कॉलम के करस्पॉन्डिंग, स्मॉलेस्ट कॉलम के करस्पॉन्डिंग आपको लिखना है 51। Okay, and the largest one is 99। तो आपको ग्रेटेस्ट के करस्पॉन्डिंग लिखना है 99। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरह से ही आपको इन बाकी ट्रेनों के लिए भी लिखना है कि सबसे छोटी बोगी कौन सी है और सबसे बड़ी कौन सी है। बड़ी जो बोगी के नंबर हैं वो यहाँ लिखेंगे इन कॉलम्स में, और जो छोटी बोगीज हैं उनके यहाँ पर लिखेंगे। आई होप आपको ये चीज़ समझ आई होगी। ठीक है, हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर में पेज नंबर 35 पर grouping of tens and ones पढ़ेंगे। तो बच्चों आप इस होमवर्क को कंप्लीट करके रखिएगा। हम हमारे नए टॉपिक में और ध्यान से और अच्छे से पढ़ेंगे grouping of tens and ones. Okay students, till then bye.